दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। एक तस्वीर बीजेपी मुख्यालय की है और साथ ही दूसरी तस्वीर संघ मुख्यालय की है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मुख्यालय में भी किस तरीके से झंडा वंदन किया गया उसकी भी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। संघ प्रमुख मोहन भागवत इस मौके पर मौजूद हैं। उन्होंने भी राष्ट्रध्वज को सलामी दी, राष्ट्रध्वज फहराया गया और उसे सलामी दी गई। दोनों तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से सलामी देने के लिए पहुंचे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख सरसंघ चालक जिन्हें कहा जाता है मोहन भागवत, और उससे पहले जेपी नड्डा जो कि बीजेपी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी बीजेपी मुख्यालय में दिल्ली में दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर जहां बीजेपी का मुख्यालय है वहां पर झंडा वंदन किया और साथ ही झंडे को सलामी दी। राष्ट्रध्वज को सलामी के लिए बीजेपी के तमाम कार्यकर्ता, पदाधिकारी, बीजेपी अध्यक्ष के साथ साथ वहां जो सुरक्षाकर्मी मौजूद थे वो भी अपने गणवेश में, अपने यूनिफॉर्म में नजर आए।
हमारे सामने कौन सा कर्तव्य है वो हमारे ध्यान में आता है। संविधान बनाना, स्वतंत्र देश का, उसको लागू करना, ये तो एक बात है ही, परंतु उस संविधान को हमने अपने आप को दिया है तो उसका पालन करना ये भी बात है।
तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मुख्यालय की नागपुर की ये तस्वीरें हैं जहां पर संघ प्रमुख मोहन भागवत ने झंडा वंदन किया और साथ ही झंडे को सलामी भी दी। राष्ट्रध्वज को सलामी की तस्वीरों के बाद मीडिया कैमरों के सामने आए संघ प्रमुख मोहन भागवत ने कहा कि संविधान हमारा है, हमने अपने आप को दिया है, क्योंकि संविधान की जो प्रस्तावना है, प्रियम्बल है, वो कहती है हम भारत के लोग अपने को यानी भारत को एक संवैधानिक राज्य बनाने का, गणराज्य बनाने का की घोषणा करते हैं और हम हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं। ये मोहन भागवत ने कहा। संविधान लागू करना सरकार का काम है, लेकिन संविधान का पालन करना हर भारतीय नागरिक का कर्तव्य है, क्योंकि संविधान भारत के लोगों का बनाया हुआ संविधान है जिसे भारत के लोगों ने अंगीकार किया है, उसे स्वीकार किया है और ये कर्तव्य पालन का भी क्षेत्र है। हम हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं, ये मोहन भागवत ने कहा। सरकार संविधान के हिसाब से चलती है, ये भी मोहन भागवत ने कहा। इस अवसर पर संविधान लागू करना सरकार का काम है, लेकिन संविधान भारत के सभी लोगों का है और संविधान का पालन करना भारत के हर का नागरिक का कर्तव्य है। तो ये तमाम बड़ी बातें मोहन भागवत की तरफ से क्या कुछ कही गई वो हमने आपको सुनवाई।
डॉक्टर बाबा साहब ने ही कहा था कि संविधान का व्यवहार ये महत्वपूर्ण बात है। तो आज का हमारा जो दिवस संपन्न करते हैं, हम प्रतिवर्ष करते हैं, सारे देश में सब लोग संपन्न करते हैं और उसके चलते एक वातावरण उत्पन्न होता है।
जैसे सब देश एक मन हो जाता है, सब लोग तिरंगा फहराते हैं, सब लोग कार्यक्रम देखने जाते हैं, दिल्ली का कार्यक्रम टीवी पर देखते हैं। जैसे 22 जनवरी को एक वातावरण उत्पन्न हुआ, वैसा इस दिन भी वातावरण उत्पन्न होता है, परंतु वो एक दिन के लिए मर्यादित रहे ये अपेक्षित नहीं है, क्योंकि ये गणराज्य दिवस है।
तो देश आज 75वां गणतंत्र दिवस मना रहा है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कर्तव्य पथ से गणतंत्र दिवस परेड की सलामी लेंगी। गणतंत्र दिवस के अवसर पर फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल होंगे। परेड में भारत की सांस्कृतिक विरासत, एकता, प्रगति, नारी शक्ति और सैन्य शक्ति की झलक देखने को मिलेगी। गणतंत्र दिवस परेड सुबह साढ़े दस बजे शुरू होगी और लगभग नब्बे मिनट तक ये परेड चलेगी। इससे पहले कल राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देश को संबोधित भी किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सबसे पहले नेशनल वॉर मेमोरियल जाएंगे और शहीदों को श्रद्धांजलि देंगे आज के कार्यक्रम में। और इन छह तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से गणतंत्र दिवस को लेकर राजधानी में हलचल तेज है। कर्तव्य पथ पर कुछ देर बाद आपको यह तस्वीर नजर आएगी। कदम ताल करते हुए भारत की सैन्य शक्ति का नजारा देखने को मिलेगा। साथ ही आपको देखने को मिलेगी वहां पर सलामी लेती हुई भारत की राष्ट्रपति भी और साथ ही भारत की नारी शक्ति भी। और ये पहला अवसर होगा, एक अनोखा अवसर होगा जब सबसे बड़ी संख्या के अंदर भारत की महिला सैन्य शक्ति कदमताल करती हुई कर्तव्य पथ पर नजर आएगी और उन्हें सलामी लेती हुई जो भारत की सुप्रीम कमांडर हैं, राष्ट्रपति हैं, वो भी नजर आएंगी। गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि फ्रांस के राष्ट्रपति हैं, लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि कौन-कौन नेता अब तक भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल हो चुके हैं। तो अगर बात की जाए 2015 से तो बराक ओबामा अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति वो शामिल हुए थे। इसके अलावा 2016 में फ्रांसवा ओलांद जो कि फ्रांस के राष्ट्रपति थे उस समय वो शामिल हुए। इसके अलावा मोहम्मद अल नाहियान 2017 में थे। 2018 में 10 आसियान देशों के, देशों के नेता गणतंत्र दिवस परेड में शामिल हुए थे। साथ ही दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा 2019 में और साथ ही जैर बोल्सोनारो जो कि ब्राजील के राष्ट्रपति थे 2020 में वो शामिल हुए। इसके अलावा अब्दुल फतेह अल सीसी मिस्र के राष्ट्रपति 2023 के अंदर गणतंत्र दिवस के खास मेहमान थे और 2024 में इमानुएल मैक्रों जो कि फ्रांस के राष्ट्रपति के तौर पर पहले।
Zee News.